नमस्कार, देख रहे हैं Jhakas Bharat और मैं हूं रविकांत और मैं अभी बात करूंगा लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की पार्टी को लेकर और chirag paswan से जुड़े हुए कई सवाल हैं। प्रोफेसर विनीत जी हमारे साथ हैं। बिहार में तमाम राजनीतिक उहापोह चलते रहती है, उसमें chirag paswan छः महीने से लगातार जिस प्रकार से अपनी यात्राओं के जरिए सरकार को लगातार घेरने का जो प्रयास किए हैं, उस उनको लेकर तमाम बातें होंगी। पहली बात होगी कि बिहार प्रदेश में जो उनकी कार्यकारिणी बनी है chirag paswan की पार्टी की, उसको लेकर कुछ बताइएगा विनीत जी कि क्या कुछ वहाँ चल रहा है।
अभी प्रदेश कार्य समिति का गठन हुआ है और जिसमें कि युवा और अनुभव का मिश्रण है। ये मिश्रण आने वाले समय में उपयोगी होगा क्योंकि आने वाले समय को देखते हुए ही ये रणनीति बनी है। आ, हमारे जैसे युवा लोग जिनमें उत्साह है, उमंग है और जो पार्टी के मिशन और विजन को समझते हैं वो काम करेंगे और जो अनुभवी जो लोग हैं वो हमारा मार्गदर्शन करेंगे। तो जो आने वाला समय है ये प्रदेश कार्य समिति उसमें बढ़िया काम करेगी, मुझे इस बात की अपेक्षा है उनसे।
युवा और अनुभव, मतलब कि कई लोग कहते हैं कि चिराग के पास युवा तो हैं पर अनुभव उनके पास नहीं है, और जो युवा हैं वो वोट नहीं दे रहे हैं और अनुभव की कमी कई जाने वाले नेताओं ने बताए हैं और जदयू और बीजेपी ऐसे तमाम कई नेता आरोप लगाते रहते हैं कि चिराग के पास अनुभव की कमी है इसलिए नेता छोड़कर जा रहे हैं, और भी तमाम कई आरोप लगते हैं अनुभव की वजह से।
नहीं, अनुभव की कमी नहीं है। जो नेता छोड़ के जा रहे हैं उनको, उनके लिए जो ये मलाई काटने की जो, जो, जो अवसर था अब वो नहीं है। अब उन्हीं का पार्टी में वैल्यू होता है जो लोग काम करते हैं, जो पार्टी के मिशन और विजन से प्रभावित रहते हैं, उसको फॉलो करते हैं। इसके अलावा जो भी नेता मौका परस्त हैं, जो चाहते हैं कि टिकट बेच दें या अपना स्वार्थ सिद्धि हेतु काम करते हैं, उनको पार्टी से या तो निकाला जा चुका है या वो खुद से निकल गए हैं। तो उनके निकलने से ये हुआ है कि पार्टी हमारी निर्मल हो गई है, स्वच्छ हो गई है और इस पार्टी को हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी युवा हैं, हम सब युवा हैं, हम युवा ही लेके आगे बढ़ेंगे।
युवा आगे लेकर बढ़ेंगे। कई नेता यह भी आरोप लगाते हैं कि chirag paswan ज़्यादा दिल्ली का दौरा करते हैं, बिहार में कम रहते हैं और बिहार से उनको जानकारी भी कम है। एक बार तो नीतीश ही कुमार कह दिए कि वो रहता कहाँ है, क्या रहता है, उसके पार्टी के नेताओं को ही नहीं पता है। तो क्या इसमें कितनी सच्चाई है?
है, हास्यास्पद बात है, वो भी उनके मुख से आ रहा है जो कि अपने एसी ऑफिस से कहीं बाहर निकलते नहीं हैं। मैं आदरणीय मुख्यमंत्री जी की बात कर रहा हूँ। chirag paswan जी महीने में बीस दिन पटना में रहते हैं। वो सांसद हैं और हम सबको मालूम है कि संसद दिल्ली में है। इसके अलावा उनका परिवार है और परिवार की देखरेख उनकी एक उनकी जिम्मेदारियों का अंश है, तो उनको जाना वहाँ पड़ता है। खैर, उसके अलावा बिहार में जब भी उनकी ज़रूरत पड़ती है वो पहले ऐसे नेता होते हैं जो कि सबसे पहले पहुंचते हैं, चाहे कहीं भी हो। आप किसी विद्यार्थी को, संगठन को ले लीजिए जो कि आंदोलन कर रहा है, वो उनके साथ खड़े रहते हैं, या किसी आ, किसी व्यक्ति की अगर जहरीली शराब पीने से अगर उसकी मृत्यु हुई है, उसके भी वो शोक में वो शामिल होते हैं, उनके परिवार परिजनों से मिलते हैं। तो ये कहना बिल्कुल बचकानी बात है और ख़ास करके जदयू के नेताओं से, तो इस पर हमें ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत नहीं है।
अभी बिहार में चल रहा है कई सवाल, उसमें अभी मुद्दा उठने लगा है विशेष राज्य का दर्जा का, जो पहले उठा करता था। मतलब कि 2024 के आसपास लग रहा था कि खेल होगा, 2023 तक नीतीश जी लंबा चलेंगे, मगर उससे पहले ही अभी कई बयान आ रहे हैं। तो कई बयान में सच्चाई भी दिख रहा है कि 24 से पहले नीतीश जी को अब खोने के लिए कुछ ऐसा है नहीं उनके पास, जो भी है मुख्यमंत्री के बाद प्रधानमंत्री होता है, तो ऐसे कई बातें होती है। तो उसको किस हिसाब से देखते हैं, अभी उठ रहा है विशेष राज्य के दर्जा को मुद्दा को लेकर?
नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा, नीतीश कुमार जी के पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। जो भी उनका नाम था, काम तो कुछ है ही नहीं, वो सब चीज़ खो चुके हैं।
फिर भी जनता उनको समर्थन करती है इतने आपके आरोप प्रत्यारोप के बाद भी।
नहीं, जनता अगर समर्थन करती तो वो तीसरे नंबर की पार्टी नहीं होते।
पर उप उपचुनाव में तो देखे ना,
सुन लिया सुन लिया जाए, वो बैसाखी के बल पे चल रहे हैं। उपचुनाव की बात करें तो उपचुनाव में आप ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि सरकारी तंत्र का ज़बरदस्त प्रयोग हुआ है, पैसा बांटा गया है, शराब बांटा गया है और जिसके कारण जो उपचुनाव था प्रभावित हुआ है। तो नीतीश कुमार के पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। जहाँ तक बात है विशेष राज्य के पैकेज की बात कर रहे हैं हम लोग, तो ये ये बड़ी निराशाजनक बात है कि 16 साल काम करने के बाद आप इस प्रदेश के मुखिया रहे हैं और आपने पता नहीं क्या काम किया है, ना रिकॉर्ड दिखता है उसका, ना किसी आम जनता को मालूम है कि आपने क्या काम किया है। और जब भी विकास की बात करो तो आप दो चीज़ कहते हैं कि पंद्रह साल पहले क्या हाल था और हमको केंद्र हमको विशेष पैकेज नहीं दे रहा है इसलिए बिहार का विकास नहीं हो रहा है। तो ये सब अपनी विफलताओं को छुपाने के लिए नीतीश कुमार जी डिस्ट्रैक्ट करने के लिए सब जो होता है सगुफा छोड़ते हैं। तो मुझे लगता है कि अब इनका समय पूरा हो गया है, या तो स्वेच्छा से वो खुद चले जाएं या आने वाले समय में तो जनता बताएंगी इनको।
विशेष राज्य के दर्जा का मांग क्या समझा जाए?
नहीं, देखिए, विशेष राज्य दर्जा का मांग आप कर सकते हैं, लेकिन ये केंद्र सरकार के बस की चीज़ नहीं है। इसका एक प्रॉपर प्रोसेस होता है। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है, वो निर्णय लेता है। अब तक ग्यारह राज्यों को मिला है, उसके पीछे कारण होते हैं, कुछ पैरामीटर्स होता है। पहाड़ी क्षेत्र हो, रेवेन्यू कम हो, जनता वहाँ का जो जनसंख्या वो कम हो। बिहार में ऐसा कुछ नहीं है। तो ये कहना कि आपने आ, हमें जब तक पैकेज नहीं मिलेगा हम विकास नहीं करेंगे, तो ये बेवकूफ़ी है और दूसरे को बेवकूफ़ बनाने की ये कोशिश है।
jitan ram manjhi का एक बयान आया है ब्राह्मणों को लेकर, इसको किस हिसाब से देखते हैं? ब्राह्मण को सीधे एकदम सत्यनारायण भगवान के पूजे को लेकर भी बातें कही, और राम भगवान पर तो पहले भी वो कहते ही रहे कि राम सच्चाई में कुछ नहीं है, ये सब ये वो है, और ब्राह्मणों को तो गाली गलौज भी वो कर दिए हैं और सीधे विरोध करने की बातें की।
पहले हम ये समझ लें कि हम सनातन धर्मियों के लिए राम हैं कौन। राम जो रोम में बसते हैं, रोम रोम में बसते हैं, उनको राम कहा जाता है। बाकी रही है jitan ram manjhi जी की, तो कुंठित विचारधारा से ग्रसित हैं, उम्र हो गया है उनका। जो व्यक्ति संविधान का शपथ लेके विधानसभा का सदस्य है, जिनको संविधान के अनुसार उनको ये समझाया जाता है कि आपको समाज में सौहार्द बनाए रखना है, आपको किसी भी धर्म को, जाति को, है ना, व्यक्ति विशेष से ऊपर उठ के काम करना है। अगर वो आप टिप्पणी करते हैं खास करके उन ब्राह्मणों में, ब्राह्मणों के बारे में, जो ब्राह्मण आपके समाज की संरचना करते हैं, जो वेद के रचयिता हैं, आप उनकी बात करते हैं। ठीक है, अगर आप उनसे प्रभावित नहीं, आप उनकी बात नहीं मानते हैं, तो आपके you know आपको प्रोटेस्ट करने का अधिकार है, लेकिन वो मर्यादित शब्दों में होता है। तो ये बिल्कुल कुंठित विचारधारा से ग्रसित हैं और यकीन मानिए Manjhi जी जैसे कि आज के परिप्रेक्ष्य में राजनीति में उनका ज़्यादा कोई संदर्भ नहीं रह गया है, तो वो अपने आप को थोड़ा सा प्रासंगिक बनाने के चक्कर में ये सब बेतुका बयान देते हैं। लेकिन मैं साथ में ये भी कहना चाहूँगा कि उनके विरुद्ध में जो केस हुए हैं ये बिल्कुल सही हुआ है, जायज़ हुआ है। आप किसी भी धर्म विशेष को, किसी भी जाति विशेष पर आप टिप्पणी नहीं कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि कोर्ट को, सर्वोच्च न्यायालय हो या हाई कोर्ट हो, उनको इस बात का संज्ञान लेना चाहिए और उनको इनका उचित सजा मिलना चाहिए।
अभी अभी सहरसा में एक हत्या हुआ है pappu dev की, इसको लेकर पार्टी का क्या रुख है? क्योंकि आ, सरकार का कहना है कि यह आ, दौड़ा दौड़ के जाते वक्त अटैक आ गया और मगर ये उनके शरीर पर निशान भी कई लोग बता रहे हैं, कई चीज़ें साक्ष्य अलग अलग कर रहे हैं, तो लिपि सिंह की भूमिका वहाँ पर संदिग्ध मानी जा रही है सरकार से और प्रशासन मिलकर उनकी हत्या की है, कई लोगों का यह भी कहना है, तो इसे किस हिसाब से देखते हैं?
देखिए, बिहार पुलिस बदनाम रही है कस्टोडियल डेथ के लिए। अगर आप बिहार पुलिस के के अगर आप चुंगल में फंस जाते हैं तो यकीन मानिए कि जब तक कि आपके पास रसूख नहीं है, पैरवी नहीं है, तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है। Pappu dev ठीक है, आपराधिक चरित्र के व्यक्ति थे, लेकिन उनको भी मौका मिलना चाहिए था। सज़ा देने का अधिकार भारत के लोकतंत्र में सिर्फ कोर्ट को है। तो उनके जो जो शरीर पे जो चोटों के निशान हैं वो बिल्कुल बताते हैं, वो, वो द्योतक हैं कि उनके साथ मारपीट की गई है और कितनी मारपीट कर गई की गई है ये तो बिल्कुल साफ जग जाहिर है, क्योंकि उनकी मृत्यु हो गई उससे। तो मुझे लगता है कि इस पर या तो सीबीआई इंक्वायरी हो या स्पेशल टीम बने और वो इन चीज़ों की चीज़ों का संज्ञान लें, इसकी इसकी जांच करें, तफ्तीश करें, ताकि जो जो असली जो जो व्यक्ति जो है इन सब चीज़ों के लिए जो जिम्मेदार है उसको सज़ा मिल सके।
चलिए, अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा। बिहार पॉलिटिकल अपडेट्स में लगातार तमाम खबरें मैं चलाता रहता हूँ और तमाम खबरें मैं लाता रहता हूँ। और अभी मैं बात कर रहा था प्रोफेसर विनीत जी से, बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा कि इन्होंने वक्त निकाले और तमाम चीज़ों के जवाब दिए। तो देखते रहिएगा Jhakas Bharat. मेरा नाम हुआ रविकांत, कैमरे के पीछे कृति हैं, उनको धन्यवाद कहूँगा और सबको धन्यवाद।